दुनिया भर में फूड की सौटेज पढ़ रही है रस्या उक्रेन वार का एफेक्ट पुरी दुनिया में दिखने सुरू हो गया है कई सारी आफ्रिकन कांट्रीस और यूरोप के कई देश रस्या और यूक्रेन से फूड पर्चेस करते थे अगर गेहू की बात आए तो पूरे यूरोप और आफ्रिका में गेहू यूक्रेन ही प्रोबाइड करता था यूक्रेन एक मासिव गेहू का प्रोडूसर था अब तो यूक्रेन का हाल आप देखी सकते हैं और रस्या पर भी सांक्संस लग चुके हैं कुछ देशों में फूर्ट का सोटेज दिखना सुरू हो गया है और कई रिपोर्ट्स बताते हैं कि बहुत सी देशों में भुकमर की वज़े से लाखों करोडों लोगों की जाने भी जाएगी इसी बात को अंडरलाइन करते हुए इंडिया ने आप एक बड़ी स्टेट्मेंट दे दिये पीएम मोदी ने ये कहा कि पूरी दुनिया को इंडिया खिलाने के लिए तेयार है इंडिया के पास खुद के लिए काफी अनाज है रिसेंटली इंडिया के अग्रिकल्चराल एक्सपोर्ट्स हिस्ट्री में पहली बार 50 बिलियन डॉलर क्रास करके रेकॉर्ड क्रेट किया है एसी गंभीर समय में इंडिया की ये स्टेप से पूरी दुनिया को मदद हो सकता है डॉलूट्यो पर्मिसन देते ही इंडिया पूरी दुनिया को फूड प्रोबैड करना स्टार्ट करतेगा दोस्तों ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते है